आप लोग अपनी Windows 11 को Mac OS के जैसे दिखता हुआ, बना सकते हो, आपको simply जाना है Microsoft Store पे और ये Rounded TV नाम किये के application इसको download and install कर लेना है इसके बाद ये आप लोगों को options देगी, dynamic mode को enable करने के, आप system tray को on या off करना चाते हैं यानि कि आप देखना चाहते हैं जो आपके bottom right में system tray होता है उसको यह नहीं यह चीज़ा पस्टमाइज कर सकते हैं उसे के साथ साथ आप लोग margins अपनी पसंद से set कर सकते हैं, जादा margin चाहिए तो जादा ले सकते हैं, कम चाहिए तो कम ले सकते हैं जैसे जैसे windows 11 evolve हो रही है यह application भी अपडेट पुश करती रहती है लेकिन अगर आप लोग अपने desktop को aesthetic सा look देना चाहते हैं तो इस application को जरूर राइक करना यह बात आप लोगों को मालूम देगी नहीं मुझे नीचे comment section में भी जरूर बताना